आज की अक्टिविटी है, बोर्ड बनाना बच्चों के कला और शिल्प करने के से हाथ, आख और सोच एक साथ काम करती है तो चलिए देखते हैं, पेपर बोर्ड कैसे बनाना है देखिए square paper यानि चौकल paper काटने के लिए ये ऐसे paper रहेगा उसे हमें ये ऐसे त्रिकुन तरह से फोल कर लेना है फिर ये जो बचा यो पेपर है इसको हम ऐसे फोल कर सकती है ये देखिए ऐसे ये देखिए ये हमारा square paper बन गया और ये जो बचा हुआ paper है इसे हमें अच्छे से फोल करके पार देना है आप कैची का इस्तमाल भी कर सकते हो या ऐसे ही पार सकते हो ये बन गया हमारा square paper चलिए हम शुरू करते हैं ये मैंने एक paper ले लिया अभी मैं इसको fold कर रही हूँ देखिए मैंने इसको fold किया ये पहला fold किया फिर ये मैंने किया तूसरा fold ये देखिए ऐसे चोटा चौकन बना दिया देखिए ये पहला fold है ये दूसरा fold है यह बन गया अभी हमें क्या करना है ये एक दो तीन और यह चा यह से तो हमें एक दो और तीन हिस्सों को ऐसे 3-Cone पूल करना है देखिए आदा पूल करना है ऐसे यह देखिए फिलो mesmo को घुमा के दूसरा फोल भी दूसरे तरफ से भी ऐसे तीरी कोन फोल करना है देखिए ऐसी फिर इसको इसे हाथ में पकड़के ऐसे खोलना है और बीच में उंगली डालते हैं इसको थोड़ा सा प्रेस कीजिए देखिए ये बन गया हमारा ऐसे वापसी छोटा स्क्वेर बन देखिए फिर हमें जो ये सीरा है ये साइड है ये कोना है स्क्वेर का वो दोनों पकड़के ऐसे खीचने है देखिए ये ऐसे ये बन गई हमारी पेपर बूट देखिए ना आप घर पे ये अक्टिविटी कीजिए करते वाप पोटोज और वडियोज लेके अमें जरूर भेजिए धन्यवाद